Hello friends, welcome to my channel Swaad Lajawab. दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं सिंपल chicken curry. ये बहुत ही डिलीशियस होता है। ये हम रोटी और पूरी के साथ अक्सर लेते हैं। तो let's start. Ingredients: जीरा और लाल मिर्च का पेस्ट 2 टेबलस्पून, चीनी 1 टेबलस्पून, अदरक का पेस्ट 2 टेबलस्पून, लहसुन का पेस्ट 1.5 टेबलस्पून, हल्दी पाउडर 2 टेबलस्पून, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर 2 टेबलस्पून, कैप्सिकम चॉप्ड एक लेना है, टमाटो चॉप्ड एक लिया है, अनियन 200 ग्राम चॉप कर लिया है, पोटैटोज़ आलू 6 से 7 चॉप किया हुआ, धनिया पत्ता चॉप कर लिया है। स्पाइसेस में ये इलायची, लौंग और दालचीनी 2 से 3, तेज़पत्ता 2, सूखी लाल मिर्च 2 और हरी लाल मिर्च 1। सरसों का तेल 5 से 6 टेबलस्पून लेना है, नमक स्वाद अनुसार और दही 3 टेबलस्पून। और मेन इंग्रेडिएंट chicken मैंने यहाँ 1 किलो लिया है। और chicken को हमें मैरिनेट करना है, उसके लिए मैं इसमें 3 टेबलस्पून और मस्टर्ड ऑयल ऐड करूँगी। उसमें जिंजर पेस्ट 1 टेबलस्पून, अदरक का पेस्ट, लहसुन का पेस्ट 1 टेबलस्पून, जीरा और लाल सूखी मिर्च का पेस्ट भी 1 टेबलस्पून, हल्दी पाउडर हाफ टेबलस्पून, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर हाफ टेबलस्पून, नमक स्वाद अनुसार और दही मैंने यहाँ 2 से 3 टेबलस्पून का यूज़ किया है। इन मसालों को हम chicken के साथ अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसे आधे घंटे के लिए ये साइड में रख देंगे, फिर इसका यूज़ करेंगे।
तो दोस्तों, पहले एक कढ़ाई को गरम कर लीजिए। अब उसमें 2 to 3 tablespoon of mustard oil add कीजिए। तेल हमारा गर्म हो चुका है दोस्तों। अब हम उसमें चीनी ऐड कर देंगे। चीनी ऐड करने से chicken का फ्लेवर बहुत अच्छा है, ये ऑप्शनल है। अब हम इसमें अदर स्पाइसेस भी ऐड कर देंगे। अब हम इसे 1 सेकेंड के लिए चलाते हुए जो चॉप्ड अनियंस हमने काट के रखे हैं उन्हें इसमें डाल देंगे और हम इसे एटलीस्ट 1 मिनट तक चलाते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब फ्रेंड्स, ऑनियंस में हम 1 टेबलस्पून ऑफ नमक दे देंगे। आप सभी जानते हैं नमक देने से ऑनियंस बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे। अब हम कढ़ाई को ढककर पकाएंगे। उससे पहले मैंने जो कटे हुए आलू हैं वो इसमें डाल देंगे और इसे इन दोनों को एक साथ फ्राई करेंगे। आप चाहे तो आलू को पहले भी फ्राई करके रख सकते हैं, पर मैंने इसे एक साथ ही फ्राई करना है।
अब मैं कवर कर दूंगी कढ़ाई को 10 मिनट के लिए, तब तक अनियन सॉफ्ट हो जाएंगे। 10 मिनट बाद फ्रेंड्स देखिए अनियन सॉफ्ट हो चुके हैं और उसका कलर भी बहुत चेंज हो चुका है।
ऑनियंस को मीडियम से हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे जब तक वो गोल्डन ब्राउन ना हो जाए।
अब देखिए अनियंस हमारे फ्राई हो चुके हैं और आलू भी। अब हम आलू को निकाल के अलग से रख देंगे और अनियंस को थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे। फिर उसमें जो बचे हुए अदरक का पेस्ट, लहसुन का पेस्ट और जो जीरा और लाल मिर्च का पेस्ट मैंने लिया है वो इसमें ऐड करेंगे।
मसालों को अच्छी तरह से भून लेंगे जिससे
मसालों के जो कच्चे जो टेस्ट होते हैं, गंध होते हैं, वो निकल जाएंगे। अब हम उसमें टर्मरिक पाउडर, हल्दी का पाउडर ऐड करेंगे और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर देंगे। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर तीखी नहीं होती है, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। और हल्का सा नमक छिड़क देंगे। आप पहले जानते हैं मैंने नमक का इस्तेमाल पहले भी किया है मैरिनेशन और अनियंस में भी, तो हम कम नमक देंगे। अब टमाटोज़ को ऐड कर देंगे और धनिया पत्ता भी ऐड कर देंगे और जो एक हरी मिर्च काट के रखी थी वो ऐड करके अच्छे से हिला देंगे। अब हम पैन को कवर करके 2 मिनट तक पकाएंगे। देखिए हमारे टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसमें कटे हुए कैप्सिकम्स ऐड करके अच्छे से इसे मिला लेंगे। अब हम मैरिनेटेड chicken इसमें डाल देंगे और इस मसालों के साथ chicken को अच्छे से मिला लेंगे। अब दोस्तों हम पैन को कवर करके एटलीस्ट 15 to 20 minutes तक पकाएंगे। 20 मिनट बाद दोस्तों आप देख रहे हैं chicken से पानी रिलीज़ हो चुका है, ये ऑलमोस्ट कुक हो चुका है। अब हम गैस को मीडियम फ्लेम पे 10 मिनट और इसे पकाएंगे जिससे chicken और भी सॉफ्ट हो जाए। अब हम जो फ्राई किए हुए आलू थे वो इसमें डाल देंगे और इसे और 10 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे जिससे आलू और chicken दोनों ही बहुत अच्छे से कुक हो जाए। देखिए 10 मिनट बाद हमारे chicken और आलू बहुत अच्छे से पक चुके हैं और ये हमारा chicken curry रेडी है। गैस के फ्लेम को ऑफ करके मैं इसे एक सर्विंग प्लेट पर बोल में निकाल रही हूँ। आप देखिए हमारा chicken curry बिल्कुल रेडी है परोसने के लिए। ये बहुत ही लजीज दिख रहा है।
आज की मेरी रेसिपी यदि आपको अच्छी लगी है तो आप ज़रूर इसे लाइक और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, जिससे मैं और अच्छे अच्छे वीडियोस आपके पास ला सकूं। तो उसके लिए बाय दोस्तों, टेक केयर। अब मिलती हूँ मेरी अगली रेसिपी।